हम सब जानते हैं कि पानी हमारे जीवन का एक मूल्य आधार है और हम उसके बिना एक पल भी जीवित नहीं रह सकते हैं हमें हमेशा से ही सला दी गई है कि हमें अपने दिन की शुरुआत रोज गुंगुने पानी से करना चाहिए हम जानते हैं कि हर चीज का एक समय होता है और जब हम उस चीज का सेवन सही समय पर करते हैं तो उससे हमें बहुत ही जादा फाइदा मिलता है वैसे ही जब हम पानी का सेवन सही समय पर करते हैं तो वो पानी अमृत के समान हो जाता है आईर्वेद में हमें पानी की सही मातरा के साथ साथ सही पीने के सही ढंगों के बारे में भी देखने को मिलता है पानी पीने के कई पाइदे होते हैं और और सत्व्यस्क को रोजाना 2-3 लीटर पानी जरूर पीना चाहिए अगर आपका पेट पूरी तरह से खाली है तब आपको पानी पूरी तरह से लाब पहुचाता है अगर आप रात को सोने से पहले पेट भर कर धेर सारा पानी पी लेंगे तो आपको काफी सारी परेशानियों को सामना करना पड़ सकता है इसे आपकी शरीर के कई सारे अंगों पर प्रभाव पढ़ सकता है अब हम आपको इस पूरे वीडियो में यही बताएंगे कि रात में सोने से पहले हमें पानी क्यों नहीं पीना चाहिए पानी पीने का एक तरीका होता है इसे एकदम सही मातरा में पीना चाहिए और बिल्कुल सही समय पर हर किसी को रात के समय बहुती कम पानी पीना चाहिए क्योंकि इसके कुछ एहम कारण होते हैं सोने से पहले बहुत जादा पानी पीने पर आपकी किट्नियों पर असर पड़ सकता है क्योंकि इस दोरान आपकी बॉडी बिल्कुल भी एक्टिव नहीं रहती और इस पानी का कोई उपयोग नहीं होता इसलिए सोने से पहले ज़ादा पानी का सेवन ना करें यूरिनरी ब्लेडर प्रकरती में लोचदार होता है और जरूरत के अनुसार फेलता है रात के दोरान इसे अपने नेचरल शेप में ही छोड़ दिया जाना चाहिए अधिक पानी का मतलब होता है कि मूतराशय पूरी रात विस्तारित होता रहेगा और पानी शरीर से बाहर पा बलकि शरीर के परिसंचरन परनाली को भी प्रभावित करेगा वाटर रिटेंशन की वजह से आपके मूतरपत का संक्रमन भी हो सकता है सोने से पहले बहुत ज़ादा पानी पी लेने से आपके शरीर के नमक का लेवल ड्रॉप हो सकता है ये एक सीरियस कंडीशन है जो कि और अन्य संबंदित निरोलोजिकल समस्याओं का नुकसान हो सकता है। हालकि यह ओवर हाइडरेशन के कारण होता है और केवल तब ही होता है जब कोई व्यक्ति पानी की आवश्यक मातरा से अधिक जल पी लेता है। यदि कोई विस्तर पर जाने से पहले बहुत ज़ादा पानी पीता है तो यह शरीर द्वारा उपियोग नहीं किया जाता है। या फिर ज़रुवत से कम पानी पीना स्वास्त से जुड़ी परेशानियों को पैदा कर सकता है। साथ ही पानी को सेवन कब करना चाहिए यह सभी को पता होना बहुत ज़रूरी है। दिन भर में थोड़ा थोड़ा करके खूब पानी पीना चाहिए ना कि रात में एक बार धेर सारा पानी पीना चाहिए। शरीर में ना तो पानी की कमी होना चाहिए और नहीं जरूरत से अधिक पानी होना चाहिए। इस वीडियो में आपको अब समझ में आ गया होगा कि रात में हमें बहुत ज़ादा पानी क्यों नहीं पीना चाहिए। अगर आप रात में बहुत जादा पानी पीएंगे तो आपको बार बार बातरूम के लिए जाना पड़ेगा जिससे कि आपके नीन भी डिस्टर्ब हो सकती है और आपका अगला दिन पूरी तरह से चलचला बना रहेगा आने के लिए हमारे इस चनल को जरूर सबस्क्राइब करें साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं